नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Bihar STET के Admit Card के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको Bihar STET का Admit Card Download करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो पसंद आए और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको Bihar STET का Admit Card Download करना है। तो आपको बता दें, सबसे पहले आपको अपने फोन या कंप्यूटर में कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है, जिसमें आप गूगल को ओपन कर सकते हैं। गूगल को ओपन करने के बाद यहां पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर जो सबसे ऊपर वेबसाइट आपको Education India देखने को मिल रही है, इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहीं पर आपको देखने को मिल जाएगा Bihar STET Admit Card 2024। आपको बता दें, इस वेबसाइट पर आपको हर एक गवर्नमेंट जॉब के बारे में अपडेट मिल जाती है, इसीलिए आप समय समय पर Education India live dot com visit करते रहिएगा। आपको बता दें, यहाँ पर आपको Bihar STET Admit Card 2024 पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे Bihar STET Admit Card 2024 direct link. आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहीं पर आपको देखने को मिलेगा लॉगिन क्रेडेंशियल, जिसके अंदर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर यहां पर इस बॉक्स के अंदर फिल करने हैं। एप्लीकेशन नंबर को फिल करने के बाद यहां पर आपको अपने डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है। डेट ऑफ बर्थ को कुछ इस प्रकार से फिल करना है कि सबसे पहले आप डेट लिखेंगे, उसके बाद हाइफन, उसके बाद मंथ, उसके बाद हाइफन और उसके बाद ईयर आप लिख देंगे। उसके बाद आपको नीचे आना है और इस कैप्चा कोड को यहां पर एज it is fill कर देना है। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका Admit Card ओपन हो जाएगा। यहां पर आप अपने बारे में बेसिक डिटेल देख पाएंगे। उसके ठीक नीचे यहां पर आपको परीक्षा केंद्र का नाम एवं पता देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही यहां पर आपको डेट ऑफ एग्जाम, परीक्षा का समय यानी कि टाइम ऑफ एग्जाम और आपको एग्जाम सेंटर पर किस समय पहुंचना है वो भी यहां पर देखने को मिल जाएगा रिपोर्टिंग टाइम के अंदर। तो कुछ इस प्रकार से आप Bihar STET का Admit Card Download कर सकते हैं। हमने आपको पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड करवा दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है और वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा।
इसके साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या आती है तो। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।